हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। तो भारत की नदी घाटी परियोजनाओं का अंतिम भाग आपके समक्ष है और यहाँ पर हम लोग बात करेंगे कुछ ऐसे सवाल जो आपके एग्जाम में बार बार आते हैं, उनकी डिटेल को विस्तार से जानेंगे। इससे पहले के तीन पार्ट अगर आप नहीं देखे हैं तो उसका लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप इससे पहले के तीन पार्ट देख सकते हैं, जिसमें कुल मिलाकर हमने 75 क्वेश्चंस किए थे। तो आज यहाँ पे हम लोग 100 सवाल पूरे करने वाले हैं और इसका पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो वीडियो के आखिरी तक बने रहिए, कहीं ना कहीं पर आपको पीडीएफ डाउनलोड करने का पासवर्ड मिल जाएगा, जिसको आप नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड कर पाएंगे। तो आइए बिना टाइम वेस्ट के कहानी को स्टार्ट कर लेते हैं। एक एक सवाल फुल डिटेल में आपके समक्ष है। पहला सवाल जो आपके स्क्रीन पर है कि दुलहस्ती जल विद्युत परियोजना किस नदी पर है? तो ये जो आपकी परियोजना है वो चंद्रा नदी पर है। इसके बारे में विस्तार से आप जान लीजिएगा कि परियोजना चिनाब नदी की सहायक चंद्रा नदी पर जम्मू कश्मीर में स्थित है। इसकी विद्युत उत्पादन क्षमता 390 मेगावाट के आसपास है। लाभान्वित राज्य की बात करेंगे तो इससे जम्मू कश्मीर, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, राजस्थान, दिल्ली और चंडीगढ़ को इससे लाभ मिलता है। तो दुलहस्ती इंपॉर्टेंट है, चंद्रा नदी की कहानी है, ये आपको ध्यान में रखना है। तो जब भी आपसे कोई पूछता है इसके बारे में तो आप बड़े ही प्यार से क्या कहोगे? चंद्रा नदी। चलिए आगे बढ़ेंगे तो अगला जो इंपॉर्टेंट सवाल है वो ये है कि गोकुल बैराज परियोजना किस नदी पर स्थित मानी जाती है। गोकुल से आप अनुमान लगा सकते हैं कि गोकुल की कहानी पहले टाइम में कृष्ण के टाइम में होती थी और कृष्ण भगवान का संबंध आप यमुना नदी से मानते हैं। तो यमुना, समझ गए भाई, गोकुल बैराज परियोजना जो है वो यमुना नदी से संबंधित है, इसको याद रखिएगा। उत्तर प्रदेश में मथुरा और गोकुल के मध्य यमुना नदी पर गोकुल बैराज का निर्माण किया गया है। इसके बारे में जानिए तो बैराज के निर्माण से मथुरा के लोगों के पेयजल और सिंचाई की समस्या को दूर किया गया है। कहने का मतलब यह है कि मथुरा वासियों के लिए पीने का जो पानी है वो इसी की कहानी से जुड़ा हुआ है, ठीक है ना। इसके अतिरिक्त में सिंचाई का जो प्रभार है वो भी इसके द्वारा ही संपन्न होता है। तो गोकुल बैराज, यमुना नदी, आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो सवाल है, बाणसागर परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो बाणसागर परियोजना सोन नदी पर स्थित है। इसके बारे में विस्तार से अगर जाने तो बाणसागर एक बहुउद्देशीय nadi ghati pariyojana है। यह मध्य प्रदेश के शहडोल जिले में स्थित है। परियोजना 435 मेगावाट विद्युत उत्पादन क्षमता को अंजाम देती है। इससे लाभान्वित राज्य मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और बिहार हैं। तो ध्यान रखिएगा, बाणसागर परियोजना किस नदी से संबंधित है? सोन नदी से। सोन नदी निकलती कहां से है? मध्य प्रदेश से। सोन नदी कहां की प्रमुख नदी है? बिहार की है। तो ये सारी चीजें तो आपको याद रखनी पड़ेंगी। बाणसागर परियोजना सोन नदी पर स्थित है। क्लियर है?
वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक करिएगा और अपने अधिक से अधिक दोस्तों को लाने का प्रयास करिए। आप सब केवल देखते रहते हो, एक काम करिए चुपचाप ऊपर शेयर का ऑप्शन होगा, अपने सारे दोस्तों को शेयर कर दीजिए। जब आप शेयर करोगे तो बहुत सारे लोग तो आएंगे ही आएंगे, है ना भाई। अगर आप शेयर करते हो तो सब नहीं आएंगे, लेकिन बहुत सारे तो आ सकते हैं। तो आप ये काम करिए, शेयर करने का काम जरूर कर दिया करिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, बरगी बांध परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो बरगी बांध परियोजना नर्मदा नदी पर स्थित है। इसके बारे में विस्तार से अगर जाने तो बरगी बांध मध्य प्रदेश के जबलपुर जिले में स्थित है। कहां पर? ये जो आपका जबलपुर है वो नर्मदा नदी के किनारे स्थित है, जो आप जानते हैं। इसे रानी अवंती बाई लोधी सागर परियोजना के नाम से भी जाना जाता है। एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, परियोजना का उद्देश्य सिंचाई तथा बिजली उत्पादन करना है, जो आपको याद रखना है। तो बरगी बांध परियोजना के बारे में बातचीत पुनः कर लिया जाए तो ये आपके लिए बहुत जरूरी हो जाता है। समझ गए भाई? चलिए आगे बढ़ते हैं अगले महत्वपूर्ण सवाल की तरफ। बरगी नर्मदा। अगला जो इंपॉर्टेंट सवाल है आपके समक्ष वो कुछ यूं है कि केलावर पल्ली बांध परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो ये जो परियोजना है वो पेन्यार नदी पर स्थित है, आपको याद भी रखना है। यह तमिलनाडु के कृष्णागिरी जिले में स्थित है, जो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण पॉइंट है। इस बांध के द्वारा कुडालोर, धर्मपुरी, कृष्णागिरी और वेल्लोर जिलों में पानी की आपूर्ति की जाती है। हम आपको बता दें कि प्रकृति प्रेमियों के लिए यहाँ प्रदूषण और हलचल से मुक्त ताजी हवा का वातावरण आपको दिखाई देता है, जो देखने में बड़ा ही सुंदर नजारा है। तो भाई महत्वपूर्ण पॉइंट है, महत्वपूर्ण बिंदु है, याद रखेंगे तो आपके हित में है। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो महत्वपूर्ण सवाल आपके समक्ष है वो कुछ यूं है कि राजघाट बांध किस नदी पर स्थित है? तो राजघाट बांध बेतवा नदी पर स्थित है। डिटेल में जाने तो राजघाट बांध परियोजना एक अंतरराज्य परियोजना के रूप में जानी जाती है। मध्य प्रदेश राज्य तथा उत्तर प्रदेश सरकार की संयुक्त परियोजना भी आप इसे कह सकते हैं। आपको हम बता दें कि 1990 में इस बांध को रानी लक्ष्मीबाई सिंचाई परियोजना का नाम दिया गया था। 1990 में इसे यह नाम दिया गया था, जो आपको बिल्कुल भी भूलना नहीं है, जो आपके लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। ठीक है ना। तो राजघाट बांध किस नदी पर है? ये बांध आपका बेतवा नदी पर है, जो बहुत महत्वपूर्ण है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो सवाल है वो ये है कि राणा प्रताप सागर परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो राणा प्रताप सागर परियोजना जो है वो चंबल नदी पर स्थित है। किस पर भाई? ये महत्वपूर्ण पॉइंट है, चंबल नदी पर स्थित है। इसके बारे में डिटेल्स जाने तो राणा प्रताप सागर बांध राजस्थान में चूलिया जलप्रपात के पास बनाया गया है। इस बांध की ऊंचाई तकरीबन चौवन मीटर मानी जाती है। यह राजस्थान का सर्वाधिक क्षमता वाला व सबसे लंबा बांध माना जाता है। यहाँ पर 43 मेगावाट की चार विद्युत इकाइयां लगाई गई हैं, जो इसकी प्रसिद्धि की वजह है। ठीक है, तो राणा प्रताप सागर परियोजना चंबल नदी, भूलिएगा नहीं, बहुत महत्वपूर्ण है।
आइए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल यह है कि जवाहर सागर परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो जवाहर सागर परियोजना जो है वो चंबल नदी पर स्थित है। इसके बारे में और जाने तो जवाहर सागर बांध चंबल घाटी परियोजना की श्रृंखला में तीसरा बांध है। समझ गए? जवाहर सागर बांध को कोटा बांध भी कहा जाता है, आपको यह भी याद रखना है। यह राजस्थान के कोटा जिले में है, आपके लिए यह भी महत्वपूर्ण है। कोटा आईआईटी के लिए फेमस है, कोटा चंबल नदी के किनारे है, ये सब चीज आप लोग जानते हैं। ठीक है, तो जवाहर सागर परियोजना चंबल नदी से संबंधित है। बाकी चीजें आपको पता है, आपको याद होनी चाहिए, कोई गलती आप नहीं करेंगे ऐसी उम्मीद आपसे करते हैं। चलिए आगे बढ़ा जाए तो बारना बांध परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो बारना बांध के बारे में अगर बात करेंगे, ये बारना नदी पर ही स्थित है। डिटेल में जाने, यह मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित एक महत्वपूर्ण nadi घाटी परियोजना है। बारना बांध परियोजना का प्राथमिक उद्देश्य सिंचाई है, आप इसे याद रखेंगे तो बेहतर है। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो सवाल है वो आपके समक्ष कुछ यूं है, टीपू मुख बांध परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो टीपू मुख बांध परियोजना बराक नदी पर स्थित है। डिटेल जाने तो टीपू मुख बांध मणिपुर राज्य में बराक नदी पर एक प्रस्तावित तटबंध बांध माना जाता है, जो आपको याद रखना है। बांध का उद्देश्य बाढ़ नियंत्रण और पनबिजली उत्पादन करना है। परियोजना में तकरीबन 1500 मेगावाट की स्थापना की क्षमता होगी, इस बारे में खबरें चर्चित थी। ठीक है, तो टीपू मुख बांध की बात करेंगे, बराक नदी से संबंधित है, याद रखेंगे तो आपके लिए बेहतर है। मणिपुर। चलिए आगे बढ़ते हैं। गिरना बांध परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो गिरना बांध परियोजना गिरना नदी पर ही स्थित है। किस पर? गिरना नदी पर ही स्थित है। डिटेल में जाने तो गिरना बांध परियोजना महाराष्ट्र के नासिक जिले में स्थित मानी जाती है। परियोजना को 1969 में शुरू किया गया था। इसका उद्देश्य सिंचाई, पेयजल और विद्युत उत्पादन करना है। तो गिरना बांध परियोजना बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण भी है और कई बार पूछी भी गई है। गिरना नदी से संबंधित है, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, इंद्रावती बांध परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो इंद्रावती बांध परियोजना इंद्रावती नदी पर स्थित है। यह उड़ीसा की एक प्रमुख nadi घाटी परियोजना है। परियोजना का मुख्य उद्देश्य पनबिजली और सिंचाई माना जाता है। समझ गए भाई, बड़ा जरूरी चीज है। यह उड़ीसा की एक प्रमुख नदी घाटी परियोजना है जिसका उद्देश्य पनबिजली और सिंचाई उत्पादन है। ठीक है ना भाई, आपको हम बता दें कि वर्तमान में यह पूर्वी भारत में 600 मेगावाट की क्षमता वाला सबसे बड़ा बिजली उत्पादन बांध माना जाता है। ठीक है, तो इंद्रावती याद रखेंगे तो आपके लिए अच्छा है।
आगे बढ़ेंगे, मेजा बांध परियोजना किस नदी पर स्थित मानी जाती है? तो मेजा बांध परियोजना जो है वो कोठारी नदी पर स्थित मानी जाती है या राजस्थान के भीलवाड़ा जिले में स्थित मानी जाती है। इस बांध से भीलवाड़ा शहर को पेयजल यानी पीने का पानी की आपूर्ति की जाती है। मेजा बांध की पाल पर मेजा पार्क को ग्रीन माउंट भी कहा जाता है या माउंट फूलों और सब्जियों के लिए प्रसिद्ध मानी जाती है। तो नीचे के पॉइंट आपको दिमाग में रखने हैं, बिल्कुल भूलना नहीं है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, मेजा बांध परियोजना कोठारी नदी पर है, राजस्थान के भीलवाड़ा जिले में है, ये आपको ध्यान में रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिलहाल अगला सवाल हमारा कुछ यूं है कि तपोवन विष्णुगढ़ परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो तपोवन विष्णुगढ़ परियोजना धौली गंगा नदी पर स्थित है, यह हम आपको बता चुके हैं। यह परियोजना उत्तराखंड के चमोली जिले में निर्माणाधीन है। इसके बारे में और जानें तो तपोवन विष्णुगढ़ जल विद्युत संयंत्र की उत्पादन क्षमता 520 मेगावाट है। आपको और बता दें, उत्तराखंड ग्लेशियर के फटने से आई बाढ़ के कारण 7 फरवरी 2021 को बांध बुरी तरीके से क्षतिग्रस्त हो गया था। ध्यान रखा होगा आपने, ये खबर चर्चा में भी थी। 7 फरवरी 2021 की बात करेंगे, उत्तराखंड में जो ग्लेशियर फटा था उसमें इसकी कहानी थोड़ा सा बिगड़ गई थी। क्लियर है? तो तपोवन ध्यान रखिएगा, धौली गंगा नदी, ये आपको ध्यान रखना है, ये आपके लिए महत्वपूर्ण है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल यह है कि कोटेश्वर बांध परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो कोटेश्वर बांध परियोजना जो है वो भागीरथी नदी पर स्थित है, यह आपको याद रखना पड़ेगा। या उत्तराखंड के टिहरी जिले में स्थित है, यह भी आपको याद रखना पड़ेगा। या बांध टिहरी जल विद्युत परियोजना का ही एक हिस्सा है, यह भी आपको याद रखना पड़ेगा। और कोटेश्वर बांध से टिहरी जिले के आसपास के क्षेत्रों में सिंचाई की सुविधा उपलब्ध कराई जाती है। तो कोटेश्वर बांध परियोजना जो है वो आपका भागीरथी नदी से संबंधित है, जो आपके लिए बहुत जरूरी है। यह उत्तराखंड के टिहरी जिले में है, ये पॉइंट भी आपके लिए महत्वपूर्ण है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिलहाल अगला सवाल हमारा ये है कि रामगंगा बहुउद्देशीय परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो रामगंगा बहुउद्देशीय परियोजना जो है वो रामगंगा नदी पर ही स्थित है। जरूरी पॉइंट क्या है इसको भी देख लिया जाए तो यह उत्तराखंड के पौड़ी गढ़वाल क्षेत्र में या जिले में दिखाई देती है। रामगंगा बांध परियोजना को कालागढ़ बांध के रूप में भी जाना जाता है। यह जिम कार्बेट नेशनल पार्क के भीतर स्थित है, जिससे इसकी सुंदरता को चार चांद लग जाता है। तो सारे ही पॉइंट जरूरी हैं, ये आप याद रखोगे तो आपके लिए बेहतर है। ठीक है भैया, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल यह है कि दुर्गापुर बैराज परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो दुर्गापुर बैराज परियोजना जो है बेटा वो दामोदर नदी पर स्थित है। किस पे? दामोदर नदी पर स्थित है। और आप ये याद रखोगे तो बेहतर है आपके लिए। यह बैराज पश्चिमी बंगाल के बाकुंडा जिले में दुर्गापुर नामक स्थान पर स्थित माना जाता है। इसका निर्माण दामोदर घाटी निगम द्वारा मुख्य रूप से सिंचाई और पेयजल की आपूर्ति के लिए किया जाता है। तो आप इसको अगर याद रखोगे तो ये भी आपके लिए बेहतर होने वाला है, ये भी जरूरी है, ठीक है ना। दुर्गापुर बैराज परियोजना किस नदी पर स्थित है? दामोदर नदी पर है और दामोदर को आप वेस्ट बंगाल का शोक कहते हैं। तो ये सारे ही पॉइंट आपके लिए आवश्यक हो जाते हैं अगर आप याद रखते हैं तो। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले महत्वपूर्ण सवाल की तरफ। आपको बताना यह है कि जमुआ रामगढ़ परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो ये जो परियोजना है वो बाण गंगा नदी पर स्थित है। इसके बारे में डिटेल में जाने तो जमुआ, ये जो लिखा हुआ है आपके स्क्रीन पर, जमुआ रामगढ़ बांध राजस्थान के जयपुर शहर से तकरीबन 26 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। थोड़ा और जाने, जयपुर शहर को इस बांध से पीने का पानी या फिर पेयजल की आपूर्ति की जाती है या होती है। यह बांध पर्यटन की दृष्टि से भी उपयोगी माना जाता है। याद रखेंगे तो आपके हित में रहेगा, ठीक है। तो जमुआ रामगढ़ परियोजना जो है वो राजस्थान की है, याद रखेंगे, और बाण गंगा नदी से संबंधित है, आपको ये भी याद रखना है, ठीक है ना। ये आपका नाइन्टी थर्ड था। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो पॉइंट है वो मालप्रभा परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो मालप्रभा परियोजना जो है वो मालप्रभा नदी पर ही स्थित है। मालप्रभा जलाशय जिसे रेणुका सागर और नवी, क्या लिखा हुआ है ये, नवील तीर्थ जलाशय के रूप में भी जाना जाता है। बड़ा खतरनाक नाम है। यह कर्नाटक के बेलगांव जिले में स्थित है। यह जलविद्युत उत्पादन और सिंचाई की जरूरतों को पूरा करता है। तो ये पॉइंट याद रखिएगा, मालप्रभा परियोजना जो है वो मालप्रभा नदी से ही संबंधित है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। अगला सवाल है, इंदिरा सागर परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो इंदिरा सागर परियोजना जो है वो सतलज और व्यास नदी से स्थित है, तो मतलब संबंधित है, ये आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। इंदिरा सा, इंदिरा गांधी नहर परियोजना भारत की सबसे लंबी नहरों में से एक मानी जाती है। इंदिरा गांधी नहर राजस्थान की प्रमुख नहर है। इसका पुराना नाम जो है वो राजस्थान नहर ही था, तो ये भी याद रखेंगे आप। इसे राजस्थान की मरुगंगा भी कहते हैं, ठीक है ना। तो ये बड़ा जबरदस्त है, याद रखो, और एक एक पॉइंट आवश्यक है। तो इंदिरा गांधी नहर परियोजना जो है वो सतलुज और व्यास नदी की सम्मिलित कहानी है, ठीक है भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो सवाल होगा वो तुंगभद्रा परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो तुंगभद्रा परियोजना तुंगभद्रा नदी पर स्थित है, ये पॉइंट जरूरी है। तुंगभद्रा बांध को पंपा सागर के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है भाई, यह कर्नाटक और आंध्र प्रदेश राज्य की संयुक्त परियोजना है। आप इस पॉइंट को भी ध्यान रखिए, ठीक है ना। तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, तुंगभद्रा परियोजना तुंगभद्रा नदी पर है। यह कर्नाटक और आंध्र प्रदेश की संयुक्त परियोजना है। यह एक बहुउद्देशीय बांध है जो सिंचाई, बिजली उत्पादन, बाढ़ नियंत्रण, इन सब पे काम करता है। क्लियर, कोई दिक्कत तो नहीं है? हाँ, तो ये सब जरूरी पॉइंट है, ये सब आपको याद रखने हैं। जितना याद रखोगे उतना आपके लिए अच्छा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो पॉइंट आपके समक्ष है कुछ यूं है कि ये पांचड़ा बांध परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो ये जो परियोजना है वो भद्रावती, बरखेड़ा, अटा, माची और भैंसावर इन नदियों पर स्थित है। इसके बारे में हम बता दें, पांच, पांचड़ा का मतलब पांच होता है। पांचड़ा बांध राजस्थान के करौली जिले में स्थित है। यह मिट्टी से निर्मित राजस्थान का सबसे बड़ा बांध माना जाता है। थोड़ा और जाने तो इससे करौली, सवाई माधोपुर, बयाना, बयाना भरतपुर में जल आपूर्ति होती है। मतलब यहाँ के लोगों को जो जल मिलता है वो इसी से मिलता है। तो पांचड़ा बांध जो है वो पांच नदियों से संबंधित है, जिनके नाम भद्रावती, बरखेड़ा, अटा, माची और भैंसावर। ठीक है ना, याद रखेंगे आप सब, भूलेंगे नहीं। आइए लाइक करते रहो सारे लोग, जो भी बच्चे क्लास में उपस्थित है वो वीडियो को लाइक जितना करेंगे उतना अच्छा रहेगा। आइए, चूखा परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो आपकी जो चूखा परियोजना है मेरे लाल, वो कहां पर स्थित है? वो रायडक या वांगचू नदी, ये ऐसी नदी है भाई जिसे आप शायद ले ही नहीं पाओगे, इस पर स्थित है, इसे आप ध्यान रखिएगा। चूखा परियोजना भारत और भूटान के सहयोग से बनाई गई परियोजना है, ठीक है, इसलिए इसका जो नाम है वैसा ही है। 336 मेगावाट की यह परियोजना भूटान में रायडक या वांगचू नदी पर स्थित मानी जाती है। इस परियोजना का निर्माण 1970 में हुआ था और 1991 में यह परियोजना पूर्ण रूप से कार्य करने में लग गई। तो ये भी जरूरी है, आप इसे ध्यान रखिएगा। ये बात कर रहे थे हम लोग चूखा परियोजना की, जो आपके लिए जरूरी है। ठीक है भाई, आगे बढ़ेंगे तो अगली परियोजना आपके लिए है सियालकोट जल विद्युत परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो ये जो आपकी परियोजना है भाई वो चिनाब नदी पर स्थित है। हम और आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप इस पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो लिंक आपको हम दे देते हैं। ये आपका पासवर्ड जो है वो आपका D double E P A K small letter में रहेगा, कुछ भी कैपिटल मत लिखना। दीपक सेवन सेवन सेवन, समझ गए भाई?
D double E P A K Deepak seven seven seven, ये आपके लिए जरूरी है, समझ गए भाई। तो सियालकोट जल विद्युत परियोजना जो है वो चिनाब नदी से संबंधित है। सियालकोट जल विद्युत परियोजना जम्मू कश्मीर के उधमपुर और डोडा जिले में स्थित है। पीडीएफ आप डाउनलोड कैसे करोगे, नीचे वीडियो का डिस्क्रिप्शन खोलोगे तो पहला लिंक आपको मिलेगा जहां पर लिखा होगा पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए यहां पर क्लिक करें। उस पर क्लिक करेंगे, वहां पर आपको ये पासवर्ड डालना है जिससे आप इसे ऐसे ही डाउनलोड कर पाएंगे। यह परियोजना जम्मू कश्मीर और नॉर्वे तथा जर्मनी के सहयोग से बनाई जा रही थी। यहाँ पर 600 मेगावाट की विद्युत इकाइयों की बात की गई थी। तो सियालकोट जल विद्युत परियोजना चिनाब नदी से संबंधित है, ठीक है ना। अंतिम सवाल के साथ विराम लेंगे। किशन गंगा पनबिजली संयंत्र जो है वो किस नदी पर स्थित है? तो ये किशन गंगा नदी पर स्थित है, ठीक है ना। यह जम्मू कश्मीर के बांदीपुर जिले में स्थित है। इसकी स्थापना क्षमता 330 मेगावाट मानी जाती है। 19 मई 2018 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने परियोजना का उद्घाटन किया था। तो ये आपकी 100 परियोजनाएं हमने आज कर ली हैं जो आपके एग्जाम को ध्यान में रखते हुए बहुत जरूरी हैं और आपकी परीक्षा में बार-बार आती हैं। उम्मीद करते हैं आपको इन सबका डिटेल पसंद आया होगा। और अगर आप नए हैं या पहली बार चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और दूसरी बड़ी बात यह है भाई कि अगर आपने इसके पहले के पार्ट नहीं देखे हैं तो नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इससे पहले के 3 पार्ट आपको मिल जाएंगे। मतलब 75 सवाल वो और 25 सवाल वो, आपके टोटल 100 हो जाएंगे जो आपके लिए जरूरी हैं। फिलहाल मुलाकात करेंगे अपने अगले टॉपिक में जिसमें हम लोग भारत के मंदिर करने वाले हैं और वहां पर भी हम लोग सुपर 100 ही करेंगे, यानी 100 मंदिरों के बारे में डिटेल्स जानेंगे जो आपकी परीक्षा में आते हैं। आज के लिए हम इतना ही रखते हैं। अगर पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।